आप सभी को फूड रेसेपी चानल पर स्वागत है और आज हम रेस्टुरेंट इस्टाइल जीरा राइस बनाएंगे वीडियो में बताये गए तरीके से आप जीरा राइस बनाएंगे तो आपके जीरा राइस भी इस तरह से खिले-खिले बनके तयार होंगे जीरा राइस बना सकते हैं जल्दी से इसकी रेसेपी देख लेते हैं जीरा राइस बनाने के लिए यहां मैंने लिया है एक कब बास्मती राइस राइस को मैंने आधा घंटा पहले धो कर अच्छे से पानी में सोब कर लिया है आप भी चावल को आधा गंटा पहले पानी में फुले दे उसके बाद हम जीरा राइस बनाएंगे राइस बोईल करने के लिए हम बोईल पानी में राइस एड़ करेंगे पानी बोईल हो गया है हम इसमें राइस एड़ करेंगे बॉइल पानी में राइस एड़ की हूँ इसे मिला लेंगे राइस को खिले खिले बनाने के लिए हम इसमें एक चमच लेमन जूस एड़ करेंगे और इसमें एक चमच रिफाइन ओईल एड़ करेंगे ओईल एड़ करने से चावल हमारे आपस में नहीं चिपकेंगे आद इसे मिला लेंगे हमें चावल को 95% पकाना है आप इसे हाइफ लेम पे पकने दे चावल बॉइल होके 15 मिनट हो गया है हम इसे एक बार चेक कर लेंगे आप भी इस तरह इसे ले करके चेक कर ले चावल हमारा पक गया है हमें इसे इतना ही पकाना है गैस का फ्लेम ओफ कर देंगे और चावल से एक्स्ट्रा पानी निकाल करके हम चावल छान लेंगे ये देखें चावल से मैंने एक्स्ट्रा पानी को निकाल दिया है हम इसे इस टैम पे प्लेट में निकाल कर फैला लेंगे जिससे हमारे चावल आपस में चिपके ना इस तरह प्लेट में चावल को फैला दे इस तरह से चावल को प्लेट में फैला देने से चावल हमारा ओवर कुक नहीं होगा और जीरा राइस लेखिले बनके तयार होंगे हम इसी तरह राइस को 5 मिनट ठंडा होने देंगे उसके बाद हम जीरा राइस बनाएंगे जीरा राइस बनाने के लिए पैन लेंगे गैस अन करेंगे और पैन को गरम होने देंगे पैन हमारा गरम हो गया है एक चम्मच बटर आइट करेंगे बटर को मेल्ट होने देंगे जीरे राइस भी या बटर में ही बनाए इससे जीरे राइस में रेस्टुरेंट वाला फ्लेवर आता है हाफ चम्मच जीरा एट करेंगे जीरे को भी मिलाते हुए पकने देंगे गैस का फ्लेम मेडियम टू हाइ रखे इससे हमारा बटर नहीं जलेगा यह देखिए जीरा हमारे पक गए है हम इसमें राइस एड़ करेंगे इसी तरह हम सभी राइस एड़ करके इससे मिला लेंगे यह देखिए हमने हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे यह देखिए जीरे में हमने राइस को अच्छी से मिला लिया है इसमें इस तरह पर नमक एड़ करेंगे में साथ अनुसार नमक एड़ करेंगे नमक को भी मिला लेंगे यह देखिए जीरे राइस हमारा बन गया है हम इसमें धनिया पत्ता अड़ करेंगे और गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और इसे भी मिला लेंगे यह देखिए रेस्टूरेंट इस्टाइल जीरा राइस बन कर हमारा तयार हो गया है हम इसे सर्व कर लेंगे यह देखिए दोस्तों हमारा रेस्टूरेंट इस्टाइल जीरा राइस बन कर तयार है आप भी इसी तरह अपने घर में मिंटो में जीरा राइस बना कर तयार कर सकते हैं आपके भी जीरा राइस इसी तरह खिले खिले बन कर तयार होंगे आपको मेरी रेसेपी अच्छी और हेल्फुल लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें थैंक्स पूर वाचिंग